हेलो दोस्तों यह यामा की फैसिनों आप देखी सकते हो इस गारी में जो यह प्राब्लम है पीकप भी नहीं ले रहा है गारी 40 के स्पीड से उपर नहीं जा रहे है और एक दोम ऐसा पीकप इसका ठका हो पीकप है एक तुम लोग पीकप है पीकप नहीं ले रहे हैं ऐसा लग चेक करेंगे और एयार filter को चेक करेंगे और इन सारे चीज़ को हम एक एक करके चेक करेंगे तो गाड़ी जो चली हुए अब देख सेकते मीटर पर कितना चली हुए गाड़ी तो फिर भी गाड़ी में problem है ठीक है तो गाड़ी जो बुरी तरह से मीसिंग कर रही है और पीकप नहीं ले रही है गारी 40 के उपर नहीं जा रहे है तो यह पर इसे चेक करेंगे और यहां पर एक यह फिल्टर है इसे भी चेक करेंगे तो एक एक करके चेक करेंगे और कहां तो प्लाग पाने से हम इस प्लाग को जो ओपन कर लेते हैं इस प्लाग पाने की मज़र से हम प्लाग को ओपन कर लेंगे कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं यह अंदर चला गया तो हम इसे ओपन कर लेते हैं आप लाग की कॉंडिशन आपको दिखाते हैं यह लूज हो गया तो प्लाइग की जो कंडिशन है यह अब देख से बहुत ही खराब कंडिशन है पेट्रोल जाहें बहुत इंजिन के अंदर ज्यादा आ रहा है और मिक्सर जो है बहुत रीच मिक्सर इंजिन के अंदर आ रहा है तो इसी की बज़े से माइलज का भी प्रॉब्लम है गारी में तो इस प्लाइग को हम चेंज नहीं करेंगे इस अच्छी तरह से क्लीन करेंगे करने के बाद इसी प्लाइग को हम लगाएंगे फिर से और मुझे लगए प्लाइग का प्रॉब्लम नहीं है तो यह जो प्रॉणा प्लाइग है उसे अच्छी तरह से क्लीन कर दिया है और इ प्लाग जो हमें चितरा से टाइट कर दिया इसके बाद यह प्लाग के अब हमने कुरेते इसे भी वह पर अच्छी तरह से अटच कर देंगे तो यहां पर यह देख सकते हैं हम पेट्रोल को चेक करेंगे कही कबार क्या हो जयता है पेट्रोल कर बोटर के अंदार सही से ना जा करेंगे यहां पर आप देख सकते हैं इस कर्बूर्टर का जो पाइप है जहां पर कर्बूर्टर पर लगा हुआ है यहां फर एक फिल्टर चोटा सा फिल्टर फ्यूल को फिल्टर करने के लिए ठीक है तो इस फिल्टर को हम चेक करेंगे यहां पर अब देख सकते अगर कभी यहां प्राब्लम नहीं है तो पुछ औरा हम चेक करेंगा देखेंगे चेक कर के क्या प्राब्लम है तो प्लाइक कोूंने चेक कर लिया उसके बाद यहां पर एक चौकě जो गाड़ी को स्टार्ट करने जब भी असके स्टार्ट किया जा सकता है तो इस जोक अभी प्रब्लम इसका भी नहीं है तो इसे आमें करके इसे लगाना है अच्छी तरह से क्लीन करके तो अब देख सकते हो ला कि मैंने इस से अच्छी तरह से क्लीन कर दिया अब हम इसे फिट कर دेंगे प्रब्लम यहां क्या मुझे तो नहीं लग रहा है तिखे और एक चीजर चेक करेंगे एसे तरह से टाइट कर देंगे उसके बाद जो है यह फिल्टर को चेक करना है फिल्टर का कंडिशन कैसा है तो सारे नाट को हमने लूज कर लिया तो यह देखिए यह खुल गया यह जो है यह फिल्टर का जो क्याप है उपर का वह है इसके अंदर की कंडिशन आप देख सकते काफी डास्ट है इसके अंदर तो हम इसे वे च्छी तरह से क्लीन करेंगे इसके अंदर इंजिन ओल भी है थोड़ा सा इसका कंडिशन बहुत खराब है यह देख सकते मतलब जब घारी उन्होंने खरीदा तब से मुझे लग रहा है कि फिल्टर नहीं चेक किया उसने तो फिल्टर का कंडिशन बहुत ही खर प्रब्लम हो रहा था पेक का प्रब्लम में जो चालिस के उपर गारी बहुत पीक अप नहीं ले रहे थे स्पीड जो है तो हम इसे चेंज कर देंगे खिक है और इसका अंदर का जो कंडिशन अब देख सकते हैं इंजीन ओल को इसके आंदर आज चुका है तो इसे उसे चित प्रब्लेम नहीं है और मालेज का भी प्रब्लेम नहीं है तो गाड़ेक दुम ओक्यों हो गया ठीक है तो अगर वीडियो चले के तो लाइक को चांड को सब्सक्राइब करो थैंक्यों सो मॉच थैंक्स पॉचिंग